दोस्तों स्वागत है आपका एक नए video में, जहां मैं बात करूंगा कैसे आप अपने किसी भी phone में TWRP को install कर सकते हो और कैसे अपने phone को root कर सकते हो। इसके लिए आपके पास कंप्यूटर PC या आपका डिवाइस रूटेड होना ज़रूरी नहीं है। तो चलिए दोस्तों बिना बकबक करे सीधा video को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम Subrato Das है और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल GABRU EDUCATION। चलिए सबको एजुकेट करें। सबसे पहले आपको दो phone चाहिए, एक जिसमें TWRP install करना है, दूसरा जिसके जरिए TWRP install करना है। मतलब इस दूसरे वाले phone को हम कंप्यूटर की तरह यूज कर रहे हैं। ध्यान रखें कि इसमें OTG support होना चाहिए। हर phone की TWRP recovery file होती है। डाउनलोड करने के लिए क्रोम में जाकर सर्च करना है recovery file for XYZ, जो भी आपका phone है। तो आपको पहले वाले phone की recovery file दूसरे वाले phone में डाउनलोड कर लेनी है। अब जो recovery file होगा डाउनलोड होने के बाद कुछ इस तरीके से दिखेगा। इसका रीनेम चेंज करके recovery dot I M G कर लेना है। अब आपको वर्कजगर एप्लीकेशन को सेकंड वाले phone में install करना है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से भी install कर सकते हो। install करने के बाद आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको स्लाइड करके लास्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब अपने फर्स्ट phone को फास्ट बूट मोड में ओपन कर ले। अगर नहीं आता तो क्रोम में जाकर सर्च करें like how to unlock LG K nine fast boot mode. फिर अपने सेकंड phone में OTG slot लगाना है और उसके साथ डाटा केबल को कनेक्ट करना है। फिर केबल की एंड को फर्स्ट phone के साथ कनेक्ट कर देना है। फिर एक पॉपअप आएगा, उस पर क्लिक करने के बाद इस पर क्लिक कर लेना है। फिर चेक बॉक्स पर क्लिक करके I understand पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यह कमांड रन करने के लिए तैयार हो जाएगा। पहला phone कनेक्ट है या नहीं वो चेक करने के लिए आपको एक कमांड रन करना पड़ेगा। सिंपली फास्ट बूट डिवाइसेस लिखकर प्ले के बटन पर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हो कि डिवाइस अभी कनेक्टेड है। अब TWRP file को फ्लैश करने के लिए एक कमांड रन करना पड़ेगा जो है फास्ट बूट फ्लैश recovery. इसे टाइप करने के बाद आपको recovery file को सेलेक्ट करना है, तो आप यहां पर क्लिक कर लीजिए। जहां पर भी TWRP file है उसको सेलेक्ट कर लेना है। फिर सिंपली प्ले के बटन पर क्लिक कर दीजिए। अब यह थोड़ा सा लोडिंग लेगा, फिर आपका recovery file पहले वाले phone में फ्लैश हो जाएगा। अब आपको अपना phone TWRP में बूट करना है तो एक कमांड रन करना होगा फास्ट बूट, फिर उसी TWRP file को अटैच करके प्ले के बटन पर क्लिक कर देना है। अब जब आप ओके कर दोगे तो आपका पहला phone TWRP recovery में बूट हो जाएगा। फिर सिंपली आपको डेटा केबल को निकाल लेना है। अब आता है मेन काम, phone को root कैसे करें। सबसे पहले आपको SuperSU zip file को डाउनलोड करना है। इसका भी लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में है, वहां से डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद फाइल को इंटरनल स्टोरेज में मूव कर लें। अब phone को स्विच ऑफ कर लेना है। स्विच ऑफ करने के बाद phone को TWRP recovery mode में बूट करना है। Generally volume down plus power button को प्रेस करके होता है, लेकिन किसी किसी phone में volume up plus power button को प्रेस करने से होगा। TWRP recovery में बूट करने के बाद अपने फ़ोन के रोम को कंप्लीटली बैकअप कर लें। डाटा सिस्टम बूट जैसे फाइल्स को सिलेक्ट करके स्वाइप कर देना है। बैकअप करने के बाद आपको SuperSU फ़ाइल जो आपने डाउनलोड किया था, उसको फ्लैश करना है। फ्लैश करने के लिए आपको इंस्टॉल के बटन पर क्लिक करना है। फिर ब्राउज करके उस फ़ाइल को सेलेक्ट करके स्वाइप टू कंफर्म फ्लैश कर देना है। दैट्स इट, आपका रूट सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया है। अब आपको रिबूट सिस्टम पर टैप करके सिस्टम को रीबूट कर लेना है। फिर जब आप रूट चेकर एप्लीकेशन से चेक करोगे तो आपका डिवाइस रूटेड दिखाएगा। अब अनरूट करने के लिए सिंपली SuperSU को ओपन कर लेना है। फिर सेटिंग में जाकर स्क्रॉल डाउन करके क्लीनअप ऑप्शन में जाकर फुल अनरूट पर क्लिक कर देना है। कंफर्म करने के लिए कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। बस हो गया, अब जस्ट फ़ोन को रिबूट कर दीजिए। फिर आपका रूट सक्सेसफुली अनइंस्टॉल हो जाएगा। कोई भी डाउट हो, आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हो और यार, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो और इस चैनल के साथ जुड़ जाओ। मिलते हैं नेक्स्ट video में।